शुभ योग का होगा निर्माण। 14 जून की शाम सात बजे कुंभ राशि को मिलेगी बड़ी खुशखबर। Namaskar dosto, जय माता दी। दोस्तों, मनुष्य का जीवन बहुत ही असाधारण माना गया है, क्योंकि मनुष्य अपने पूरे जीवन काल में बहुत से उतार चढ़ाव से गुजरता है। व्यक्ति के जीवन में कभी खुशियां होती हैं तो कभी दुख आते रहते हैं। मनुष्य के मार्ग में बहुत सी बड़ी परेशानियां आती जाती रहती हैं। कई बार ऐसा होता है कि व्यक्ति किसी कार्य में पूरी कोशिश करता है, परंतु उनके बनते बनते कार्य भी बिगड़ जाते हैं। दोस्तों, आज हम आपको इसी ज्योतिष शास्त्र के अनुसार कुंभ राशियों के बारे में बताने वाले हैं। 14 जून की शाम सात बजे शुभ योग का निर्माण हो रहा है, जिससे कुंभ राशि वालों को बड़ी खुशखबर मिलने वाली है। दोस्तों, वह खुशखबरी किस तरह की रहने वाली है, किस तरह के लाभ या फायदे आपको होने वाले हैं, या फिर धन के मामले कैसे रहेंगे, इन सभी मुद्दों के बारे में आज की इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं। तो इस वीडियो को बिल्कुल भी मिस ना करें, साथ ही एक लाइक करें और माता दी का आशीर्वाद चाहते हो तो कमेंट में जय माता दी लिखना ना भूले। साथ ही हमारे चैनल Trending Rashifal को सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं शुभ योग का निर्माण होने से किस तरह का लाभ आपको होगा उसके बारे में। आपको अपनी किस्मत के बलबूते काफी अच्छे नतीजे मिल सकते हैं। किसी महत्वपूर्ण कार्य में किए गए प्रयास सफल होंगे। नौकरी के क्षेत्र में आपकी मेहनत के लिए आपको शुभ समाचार मिलने की संभावना बन रही है। स्वास्थ्य के लिहाज से समय उत्तम रहेगा। सामाजिक क्षेत्र में मान सम्मान की प्राप्ति होगी। जीवन साथी से चल रहे मतभेद दूर हो सकते हैं। दाम्पत्य जीवन में सुख मिलने वाला है। पूजा पाठ में आपका अधिक मन लगेगा। जीवन में चल रही दिक्कतें दूर हो सकती हैं। अचानक आर्थिक लाभ मिलने के योग बन रहे हैं, जिससे आपकी आर्थिक स्थिति मजबूत बनेगी। माता जी की कृपा से आप कार्य क्षेत्र में अच्छे प्रदर्शन भी करेंगे। आपके द्वारा की गई कोशिश सफल होगी। आपकी सेहत मजबूत रहेगी। धन प्राप्ति के मार्ग हासिल हो सकते हैं। आपकी आर्थिक स्थिति में जबरदस्त सुधार आने के योग भी बन रहे हैं। काम के सिलसिले में की गई मेहनत रंग लाएगी। निजी जीवन बेहतर रहेगा। बच्चों के साथ आप हंसी खुशी समय व्यतीत करेंगे। आपका मन कामकाज में लगेगा। आपका कहीं से रुका हुआ पैसा वापस भी मिल सकता है, जिससे आप काफी खुश रहने वाले हैं। तो दोस्तों, आप बात करते हैं कौन से बातों का ध्यान आपको रखना है उसके बारे में। इस राशि वाले लोगों को अपनी चिंता से बाहर निकलने की कोशिश करनी चाहिए, तभी आप अपने कामकाज में ध्यान केंद्रित कर पाएंगे।
आपकी सेहत खराब हो सकती है। अपने खान पान पर काबू रखें। कार्यक्षेत्र में आपको अधिक भागदौड़ करनी पड़ेगी। शादीशुदा जिंदगी ठीक ठाक रहेगी। जो लोग प्रेम संबंधित मामलों से जुड़े हुए हैं, उनको काफी हद तक अच्छे नतीजे मिलने के योग बन रहे हैं। आपकी आमदनी सामान्य रहेगी। आपको खर्चे और आमदनी का बैलेंस बनाकर चलना होगा। आपकी सोच सकारात्मक रहेगी। विद्यार्थी वर्ग के लोगों को मिला जुला फल मिल सकता है। आपको किसी प्रतियोगी परीक्षा के लिए अधिक मेहनत करनी पड़ सकती है। आपको अपने गुस्से पर काबू रखने की जरूरत है। किसी महत्वपूर्ण कार्य को लेकर आप अधिक गंभीर रहेंगे। आपकी सेहत मजबूत रहेगी। विद्यार्थी वर्ग के लोगों का मन पढ़ाई में लगेगा। आप कुछ नई बारीकियों की तलाश कर सकते हैं जो आगे चलकर आपके बहुत ही काम आ सकती है। दोस्तों, अब बात करते हैं कुंभ राशि की धन राशिफल के बारे में। यदि आपने शेयर बाजार में पहले कभी पैसा नहीं लगाया और इसके लिए सोच रहे थे तो आज इसकी शुरुआत करने के लिए बढ़िया दिन है। अपने किसी ऐसे मित्र से राय लें जो पहले से ही इसमें पैसा लगाते रहे हैं। उनसे जानिए कि किस योजना में पैसा लगाना सबसे अच्छा रहेगा। वे जो योजना सुझाते हैं उसमें पैसा लगा दे। शुरू में इतना ही पैसा लगाए कि उसके डूबने पर भी कोई बड़ा अफसोस ना हो। बाद में फिर धीरे धीरे पैसे बढ़ाते जाइए। आपको लगेगा कि आप तो शेयर बाजार के बड़े उस्ताद खिलाड़ी निकले। अगर आप अपने रहन सहन में बदलाव या किसी नई जगह घूमने की सोच रहे हैं तो आज इसकी शुरुआत के लिए बढ़िया दिन है। कोई नई नौकरी मिल सकती है या कोई नया व्यापार भी शुरू कर सकते हैं। इस सिलसिले में आपको किसी नई जगह की यात्रा करनी पड़ सकती है। आप इस मौके का जमकर लुत्फ उठाएं और दुनिया देखिए। दोस्तों, आप बात करते हैं आपकी लव लाइफ कैसी रहेगी उसके बारे में। नए पार्टनर की कई दिनों से चली आ रही असफल खोज आज सकारात्मक दिशा दिखाएगी। आंखें खुली रखें और पुराने स्रोतों से पता लगाएं जिन्हें आपने निराश होकर छोड़ दिया था। आप अपने प्रयास की सफलता पर हैरान होंगे। आज काम के सिलसिले में आपकी किसी नए व्यक्ति से मुलाकात हो सकती है। आपकी ओर निहारता हुआ कोई नया आदमी मिल सकता है। अपने काम से बिल्कुल हटने की जरूरत नहीं है, पर उसमें आप दिक्कत जरूर महसूस करेंगे। अगर यह व्यक्ति आपके प्रति रुचि रखता है तो अतिरिक्त कार्यभार को निपटाने में किसी सहयोग की सहायता जरूर लें। दोस्तों, अगर हम कुंभ राशि की करियर राशिफल की बात करें तो आज रचनात्मक लोगों के लिए अच्छा दिन है, क्योंकि उन्हें उनके हुनर को प्रदर्शित करने का मौका मिलेगा। अगर आप इस अवसर को हाथ से ना जाने दें तो आप सफल होंगे।
इन अवसरों का भविष्य में सफलता पाने के लिए पूरा प्रयोग करें। आज आपके लिए शुभ समाचार है कि आपकी तेज सोच आपको सही निर्णय लेने में मदद करेगी। अगर आप आज अपने ऑफिस में परेशानियों को हल करने के लिए नवीन विचारों का प्रयोग करें तो आपको बहुत ही लाभ होगा। ध्यान रखें कि कभी-कभी छोटी सोच भी बड़े काम आती है। ये सोच आपको अपनी परेशानियों को हल करने का मौका देगी। इससे आप कम समय में अधिक काम कर पाएंगे और बहस से भी बच सकते हैं। तो दोस्तों, यह थी 14 जून की कुंभ राशिफल। तो दोस्तों, अब बात करते हैं कुछ उपायों के बारे में जिससे आपको माँ लक्ष्मी का आशीर्वाद जरूर मिलेगा। तो चलिए जानते हैं कैसे माँ लक्ष्मी जी का आशीर्वाद प्राप्त किया जा सकता है। दोस्तों, शास्त्रों में ऐसे बहुत सी बातें बताई गई हैं जो मनुष्य के जीवन में बहुत मायने रखती हैं। जीवन में आपको धन कैसे मिल सकता है, आप अपनी आर्थिक स्थिति को कैसे मजबूत बना सकते हैं, इन सभी बातों का जिक्र शास्त्रों में किया गया है। दरअसल यदि किसी व्यक्ति को धन प्राप्ति की इच्छा है तो इसके लिए माता लक्ष्मी जी का आशीर्वाद होना बहुत ही जरूरी है। जिस व्यक्ति के ऊपर धन की देवी माँ लक्ष्मी की कृपा दृष्टि बनी रहती है, उसके जीवन में कभी भी धन से जुड़ी हुई परेशानियां नहीं आती है। शास्त्रों में कुछ ऐसी महत्वपूर्ण बातें बताई गई हैं जिनको अगर व्यक्ति ध्यान में देता है तो इसके उसके घर में माता लक्ष्मी जी जरूर आती है और उसके पैसों में लगातार बढ़ोतरी होती रहती है। तो चलिए जानते हैं, हिंदू धर्म शास्त्रों में इस बात का उल्लेख किया गया है कि दान दक्षिणा करने से व्यक्ति को पुण्य फल की प्राप्ति होती है। अगर आप धनवान बनने के इच्छुक हैं तो आप अपने जीवन में दान पुण्य जैसे कार्य करते रहें। ऐसा करने से माँ लक्ष्मी जी की कृपा दृष्टि हमेशा आपके ऊपर बनी रहेगी और धन दौलत में लगातार बढ़ोतरी होगी। अगर हम शास्त्रों के अनुसार देखें तो शास्त्रों में इस बात का जिक्र किया गया है कि ऐसे घरों में ही धन का आगमन होता है जिस घर का वातावरण धन की देवी माता लक्ष्मी जी के स्वागत के लिए तैयार हो। जिस घर के अंदर शांति का माहौल रहता है उस जगह पर माता लक्ष्मी जी वास करती हैं। जिस घर के सदस्य आपस में प्रेम भाव से रहते हैं, पति पत्नी के बीच प्रेम होता है, जिस घर में किसी भी प्रकार का लड़ाई झगड़ा नहीं रहता है, ऐसे घरों के अंदर माँ लक्ष्मी जी रहना पसंद करती है। इस प्रकार के घरों में आर्थिक समस्याएं उत्पन्न नहीं होती है। शास्त्रों में इस बात का उल्लेख किया गया है कि यदि किसी व्यक्ति से धन की देवी माता लक्ष्मी जी नाराज हो जाती हैं तो यह आर्थिक दृष्टि से शुभ नहीं माना गया है, क्योंकि इसके कारण घर में दरिद्रता आने लगती है। अगर आप माता लक्ष्मी जी को प्रसन्न करना चाहते हैं तो इस बात का ध्यान रखना होगा कि आप कटु शब्दों का इस्तेमाल बिल्कुल भी ना करें, क्योंकि जिस घर के अंदर कटु शब्दों का इस्तेमाल किया जाता है उस घर में लक्ष्मी जी नहीं आती हैं और ना ही व्यक्ति को अपने कामकाज व्यापार में लाभ मिल पाता है।
आपको हमेशा अपनी वाणी मधुर रखनी चाहिए और सभी से आप प्रेम से बातचीत करें। यदि आप ऐसा करते हैं तो इससे आप आर्थिक रूप से मजबूत बनेंगे और आपको लाभ भी अवश्य मिलेगा। अगर आप आर्थिक लाभ प्राप्त करना चाहते हैं तो आप अपने कार्यस्थल में साथ काम करने वाले लोगों के साथ अच्छे तालमेल बनाए रखें और उनका सम्मान भी कीजिए। ऐसा करने से माता लक्ष्मी जी प्रसन्न होती हैं और इनके आशीर्वाद से धन से जुड़ी हुई परेशानियों का सामना नहीं करना पड़ सकता है। उपरोक्त तो कुछ महत्वपूर्ण बातों के बारे में जिक्र किया गया है। अगर आप इन बातों पर अमल करते हैं तो इससे माता लक्ष्मी जी आपसे प्रसन्न होगी और आपके जीवन से धन से जुड़ी हुई परेशानियां दूर हो सकती है। तो दोस्तों, यह थे कुछ आसान से उपाय जिसे अगर आप करेंगे तो आप माता लक्ष्मी जी का आशीर्वाद जरूर पाएंगे। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अगर अच्छा लगे तो एक लाइक जरूर करेगा, साथ ही हमारे चैनल trending rashifal को सब्सक्राइब जरूर करेगा। तो मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। धन्यवाद।